कि स्वागत है व्यूवर्स आप सबसे काफी लंबे अंत्राल के बाद इंट्रेक्ट करने का मौका मिल रहा है आशा करता हूँ आप सब कुशिल मंगल होंगे चैनल देखते रहेगा मैं अपलोड जरूर करूंगा भली लेट करूं और सब्सक्राइब भी करियेगा ताकि हमार जो आप से ये इंट्रेक्शन है ये चलता रहे और आपके समस्यां भी समधान होते रहें आप में से बहुत से विवर्स ने मुझे लिखा है हालकि मैं जवाब नहीं दे पाया कि क्या मृत्यू अकाल मित्यू को हम जर्म कुम्ली को देखकर जान सकते हैं कईयों इसलिए पूचा कि एक एक्टर की अचानक अकाल मित्यू हो गई उनके फैन रहे हों गई सारे क्या इतना बड़ा सेलिब्रिटी क्या इसको पहले ही अपनी कुंडली देखकर चीजों को जान लेना चाहिए था या नहीं मेरा बहुत लंबा अनुभग साधना की आत्रा में रहा जोती शास्त्र में रहा अंगिनित कुंडलियां देखी जिसमें मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ एक बात मैं कहना चाहूँगा कि हाँ अकाल मित्यू का योग जिनम कुंडली में होता है बहुत पूजा पाट दानपून्य सैथसंग सेवा के द्वारा ही आप बच सकते हैं हाँ यह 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 आपने बहुत ज़्यादा पाप पूर जिनम में किया है और मालिक आपको पनिश्मेंट देना चाहता है तो उस दोरान बचना नामुम्किन सा होता है लेकिन फिर भी आप बहुत आपको पहले सी पता चल गया और बहुत पूर्ण्य के रास्ते में र से मिलता हूँ तब आप जो पंडित ब्रामन ने काए फिर आप उसकी बात को शद्धा से पालण नहीं करेंगे जैसे कि मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ मेरा यही रोजी रोड़ी नहीं है तो मैं यहां जो भी कहता हूँ अपने चैनल से यह सेवा भाव से है और आपके भला के लिए यह बास सर्त है कि अकाल मित्य योग होता है और वो सेलब्रिटी एक्टर भी अगर उसकी कुन्वली में देख लेता और नेगिटिव चीजों को जान जाता तो कुन-किन चीजों में में साबधान रहना है अकाल मित्य योग अचानक भी आ सकता आपका अपने अपने लोग भी कर सकते है अपने घर के लोग भी अचानक आपको इस तरह की डेंजर क्रियेट कर सकते है आगी चलते हैं विवर्स मित्यू एक अटल सकते है कोई इसे बतल ली सकता कब किस कारण इसकी मौत होगी यह कोई नहीं जानता कुछ लोगों की मित्यू कम उम्रेम हो जाती है ऐसी मित्यू को अकाल मित्यू कहते है जरम कुंडली में जब कुछ अशुब योग बनते है तो वैक्ट्री की अकाल मित्यू होनी के योग बनते है मैं नीचे बता रहा हूँ आगे आपको कि अकाल मित्यों किस प्रकार का होता है वो सेलिब्रिटी है जिसके आप फैन थे उसका भी जो इंटरनेट में कुंडली अबलेबल है मैंने दिखा मंगल के तु साथ में है सप्तम्बे बहुत ही चिंता का विशे है अगर वो मुझे पैरे मिलते और मेरे से पूसते तो मैं डेफिनिटली उनको फ्री में बताता साप धान शुक्र जरूर पाउरफुल है बहुत बलवान है इसे लिए मीडिया वर्ल्ड फिल्म्स के अंदर इतनी बड़ी सैलिबरिटी कम टाइम यो बनाया लेकिन मंगल और केट्यू की पोदिशन बहुत ही खराब है वो भी सब्तम में तो सब्तम में मंगल केट्यू होना अगनी तत्व का होना एक्स्पलोजिन इंडिगेट करता है बहुत ही एक प्रकार का विश्योग है आए जानते किन ग्रहों के कारण अकाल मित्यू होती है वीवर जिसकी कundली के लगना में मंगल हो और उसपर सूरिय शनी की अत्वा दोनों की दिष्टि हो तो दुरगटना में मित्यू होने की आशंका रहती है राहु मंगल की योती अत्वा दोनों का सम सब्तक होकर एक दूसरे को देखना भी दुरगटना में मित्ति होने का कारण हो सकता है तीसरा मैं कहूंगो छटे बाप का स्वामी बाप ग्रह से युक्त होकर छटे या आठवे बाप में हो तो दुरगटना में मित्यू होने का भाय रहता है जोति शास्त्र के अनुसरा व्यूर्स लगनभाव दूसरे बाप तथा बार्वे बाप में अशुप ग्रह की स्थिति हर्त्या का कारण हो सकती है दसम भाव की नवाम श्राशी का स्वामी रहू अत्वकेतू के साथ स्थित हो तो वैक्ति की मित्यू असवाविक होती है लगनेश तता मंगल की यूती छटे आटवे ये बारवे भाव में हो तो वैक्ति की मित्यू शास्त्र के वार से होता है मंगल दूसरे साथवे या आटवे वाप में हो और उस पर सूर्य की पूर्ण विस्टी हो तो वैक्ति की मित्यू आग यानि की अगनी से हो सकती है ये विवर्स हमारे प्राचीन शास्त्रे में कुछ योग्स बताएंगे हैं जो अकाल मित्यू की और सुचित करती है लोग जनम कुणली में सिर्व अपना अच्छा जानना चाते है अच्छा के साथ-साथ थोड़ा बुरा को भी जान देने से क्या होता है कि आप मेंटली प्रिपेर रहते हो हचारों साल पहले से जोतिश शास्त्रे सत्य है सत्य आज भी है और आगे भी सत्य रहेगा ये बात अलग है कि हम एस्ट्रोजर्स लोग जोतिश लोग इंट्रप्रिटीशन में मतलब निकालने में ग्रहों के गलत हो सकता है जोतिश शास्तर गलत नहीं है धन्यवार विवर्स चैनल सब्सक्राब करेगा जल्दी मिलता हो थैंक्यू बाई ये बात क्यां ये जदिएियान में उल्दी दोगो बात क्या्क्यकर है झाल झाल